अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग जो है सीडीपी की क्लास नंबर हमारी कौन सी क्रम की होगी, पंद्रहवीं है, ठीक है। तो आप लोग जितना हो सके उतना वीडियो को क्या कर दीजिए, शेयर कर दिया करिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। आज का पहला क्वेश्चन है, जो बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ क्या होता है, बताइए। जो बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र होता है उसमें जो हम उसका अर्थ क्या होता है, बच्चों को नैतिक शिक्षा देना, बच्चों को ये जो है क्या, बच्चों का अनुगमन और अनुकरण करने के लिए कहना, बच्चों की अभिव्यक्ति। बाल केंद्रित का मतलब ये होता है कि बच्चा क्या करे, जो शिक्षा हमेशा क्या होनी चाहिए, बाल केंद्रित होनी चाहिए, ठीक है। ये जो हमारा N C F, N C F दो हज़ार, एन सी एफ दो हज़ार पाँच भी कहता है और एन ई पी हमारी जो है दो हज़ार बीस भी कहती है, ठीक। तो बच्चे की अभिव्यक्ति और उनकी जो सक्रिय भागीदारिता को महत्व देना सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ यही होता है, ठीक है। मेरे ख्याल से मैं आशा करता हूँ आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अपने आप को खुद को एक टीचर मानना है। कभी भी जो हमारी जो शिक्षा है जो है वह जो है अध्यापक केंद्रित या पाठ्य पुस्तक केंद्रित नहीं रहेगी, ठीक है। हमेशा क्या रहेगी, बाल केंद्रित ही शिक्षा हमको क्या करना है, चूज करना है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, question number two. Question number two क्या कह रहा है कि जो जटिल जटिल परिस्थिति को संसाधित संशोधित या संसाधित करने में शिक्षक बच्चों की सहायता कर सकता है। जो जटिल परिस्थिति को संशोधित करने में शिक्षक बच्चों की जो है सहायता कर सकता है। कैसे कर सकता है, प्रतियोगिता को बढ़ावा दे करके और सबसे पहले कार्य पूरा करने वाले बच्चों को पुरस्कार पुरस्कार देना हमें क्या होता है, हमेशा निगेटिव वर्ड होता है। इस चीज़ को आप याद रखेंगे, ठीक है। पुरस्कृत करना क्या है, निगेटिव वर्ड है, इस चीज़ को याद रखें। तो पहला ऑप्शन वैसे ही गलत हो गया। कोई भी सहायता ना दे करके जिससे बच्चे अपने निर्वाह निर्वाह या गुजारा या व्यवसाय की बात जहाँ करेगा वो भी हमारा क्या होता है, निगेटिव। तो इस तरह से भी पार्ट उस पर एक भाषण दे करके, भाषण नहीं देना है, ठीक है। तो कार्य को छोटे हिस्सों में बांटने के बाद निर्देश निर्देश लिख करके, ठीक है। कार्य को क्या करना, टुकड़ों टुकड़ों में बांट करके उसे क्या करना, निर्देश लिखने के लिए कहना, ठीक है। तो हमारा डी पार्ट क्या हो जाएगा, सबसे सटीक आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप थ्री बताएंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है कि क्या कह रहा है बताइए, कह रहा है कि एक एक जो है क्या, एक जब शिक्षार्थियों के समूह में किसी समस्या पर चर्चा का अवसर दिया जाता है तब उनकी जो है सीखने का वक्र क्या होता है, स्थिर रहता है, बेहतर रहता है, अवनत रहता है या सामान्य रहता है। तो क्या रहता है, स्थिर रहता है, ठीक। क्या रहता है, सॉरी बेहतर रहता है, ठीक है। तो हमारा ए पार्ट क्या हो जाएगा, सबसे सटीक आंसर होगा, ठीक है। ए पार्ट क्या हो जाएगा हमारा, क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। हमारा ए पार्ट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे आप नेक्स्ट बताएंगे, क्वेश्चन नंबर जो है क्वेश्चन नंबर फोर बताएंगे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फोर क्या कर रहा है कि जो अपने चिंतन में अवधारणात्मक परिवर्तन लाने हेतु शिक्षार्थियों को सक्षम बनाने के लिए शिक्षक को क्या होना चाहिए बताइए। शिक्षक उन बच्चों को पुरस्कार देना चाहिए जिन्होंने अपने चिंतन, पुरस्कार वाली बात जहां रहेगी नेगेटिव वर्ड होता है, इस बात को हतोत्साहित नहीं करना, बच्चे को हमेशा क्या करना, प्रोत्साहित करना, ठीक है। तो व्याख्या, व्याख्या भी नहीं करनी है, व्याख्या भी हमारा क्या नेगेटिव टैग है। जो पॉजिटिव और नेगेटिव टैग पर हमारी एक वीडियो बनी हुई है, उस वीडियो को आप देख लीजिए, वहाँ से आप जो कम से कम जो है पूरे 25 क्वेश्चन कोई नहीं रोक पाएगा। Hindi में भी आएगी, सीडीपी में भी आएगी, मैथ में भी आएगी और संस्कृत में भी वो चीज़ देखने को मिलेगी। तो हमारा डी पार्ट क्या हो जाएगा, तो तीन गलत हो गए तो हमारा डी पार्ट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा अपने आप, ठीक है। चर्चा कराना हमारा क्या है, पॉजिटिव टैग होता है। नेक्स्ट बताएंगे आप। आइए, जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और प्लेलिस्ट बनी हुई है CTET नाम से, आप वहां से जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को आप देख सकते हैं। लगभग सत्तर वीडियो हो चुकी हैं टोटल। आप वहां से सीडीपी हो गया, मैथ हो गया, हमारा जो है Hindi हो गई, गद्यांश हो गए, सबकी वीडियो पड़ी हुई हैं, ठीक है। तो बच्चे तब सर्वाधिक सृजनशील होते हैं जब वे किसी गतिविधि में क्या करते हैं, भाग लेते हैं। बच्चे कब सृजनशील होते हैं बताइए, जब वे क्या करते हैं, किसी गतिविधि में क्या करते हैं, भाग लेते हैं। तो ये हमारा कौन सा राइट हो जाएगा बताइए। शिक्षक की डांट से बचने के लिए बच्चा क्या होगा, सृजनशील होगा, बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। फिर दूसरे के सामने अच्छा करने के दबाव में आकर के, बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। अपनी रुचि से क्या करेगा बच्चा, अपनी रुचि से क्या करेगा बच्चा, क्या करेगा, अपनी रुचि से, ठीक है, बच्चा क्या करेगा, अपनी रुचि को दिखाते हुए क्या करेगा, सृजन करेगा, ठीक है, सृजनशील होता है, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, सी पार्ट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन बताएंगे। क्वेश्चन नंबर आप लोग सिक्स, सिक्स बताइएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है भारत में अधिकांश कक्षाएं जो बहुभाषी होती हैं। भारत में जो है अधिकांश कक्षाएं बहुत सी भाषाएं में क्या होती हैं, सृजित होती हैं, ठीक है। जैसे हमारा कोई एरिया हो गया मान लीजिए, ठीक है, तो कहीं क्या बोली जाती है, Hindi बोली जाती है, तो कहीं पे क्या बोली जाती है, इंग्लिश, कहीं पे क्या बोली जाती है, पंजाबी। ये क्या होगी, जैसे आप दिल्ली में हैं तो दिल्ली में हर जगह के लोग आते हैं, Hindi भाषी भी आते हैं और इंग्लिश भी आते हैं और पंजाबी भी रहते हैं, ठीक है। तो इसको हमें बहुभाषी, इसे शिक्षक किसके रूप में लेना चाहिए, तो शिक्षक हमेशा इसको संसाधन के रूप में लेना चाहिए शिक्षक को, ठीक है, ना कि परेशानी के रूप में और ना ही समस्या और ना ही बाधक। यह जो हमारी जो बहुभाषिकता है उसको हमेशा एक संसाधन के रूप में लेना है, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, question number seventh. Question number seventh क्या कह रहा है, जो शिक्षार्थियों द्वारा की गई गलतियों और त्रुटियां क्या कहलाती हैं बताइए। जो गलती अगर कोई बच्चा है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, गलती कर रहा है, मान लीजिए कुछ लिखने में उसे क्या हो गया, कोई, कोई चीज़ भी लिख रहा है उसे क्या कर रहा है, त्रुटि कर दे रहा है, ठीक है।
कोई चीज़ भी लिखने में उससे क्या हो, गलती, तो गलती अगर हो रही है तो उसकी गलती को क्या करना, नज़रअंदाज नहीं करना, ठीक है। क्या करना उसे नज़रअंदाज और क्या करना है, डिमोटिवेट नहीं करना, उसे क्या करना और अवसर देना, क्या अच्छा करने के लिए उसे क्या देना, अवसर देना चाहिए, ठीक है, बच्चे को जो, और उसकी गलती को सुधारने पर क्या बल देना चाहिए, ठीक है। उनके चिंतन को समझने के अवसर के रूप में देखा जाना चाहिए, बिल्कुल सही। एक टीचर को क्या है, उनके चिंतन को समझने और अवसर देने के रूप में क्या करना चाहिए, उनकी गलती को देखना चाहिए, ठीक है। तो हमारा सी पार्ट क्या हो जाएगा, सबसे सटीक। बाकी और कठोरता से पिटाई करना निगेटिव वर्ड होता है शिक्षक, और अल्प सफलता ये भी गलत है। कमजोर और उत्कृष्ट चिन्हित करने के अच्छे अवसर जो है, है सटीक है, लेकिन उससे अच्छा जो हमारा सी पार्ट है, ठीक है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए बताइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप लोग बताएंगे एट, ठीक है। एक व्यक्तियों में एक दूसरे से क्या होती है, भिन्नता क्यों होती है, मतलब वे एक दूसरे से क्या होते हैं, इंडिविजुअली जो व्यक्ति होते हैं एक दूसरे से क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। जैसे आप मान लीजिए यूपी, यूपी में है, ठीक है, और कोई जो दक्षिण भारत में है, तमिलनाडु में है, ठीक है। तमिलनाडु में तो यहाँ के लोग इंग्लिश बोलेंगे, यहाँ का वातावरण गर्म रहता है, यहाँ का गर्म ठंड और बरसात तीनों होता है, ठीक है। लेकिन तमिलनाडु में ऐसा थोड़ा कम ठंडी यहाँ क्या पड़ती है, कम पड़ती है। तो क्या वातावरण के प्रभाव के कारण क्यों भिन्नताएं क्यों पाई जाती है, डिफरेंसेस क्यों पाए जाते हैं, बताइए। तो वहाँ के वंशानुक्रम उस पर क्या किसका प्रभाव रहता है, बताइए, इंडिविजुअल। तो वंशानुक्रम और वातावरण के बीच जो है अन्योन्य क्रिया के कारण ऐसा होता है, ठीक है। तो वंशानुक्रम, ठीक है, और वातावरण के, के बीच जो अन्योन्य क्रिया होती है उसके कारण जो है भिन्नता पाई जाती है, प्रत्येक व्यक्ति में देखने को मिलती है, ठीक है। मेरे ख्याल से क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर आइए आप लोग चलते हैं दस, नाइन्थ क्वेश्चन पे, सॉरी। एक जो सह शिक्षा, सह शिक्षा का मतलब साथ साथ, ठीक है। कक्षा में लड़कों से जो है शिक्षक क्या कहता है कि लड़के बनो और लड़कियों जैसा व्यवहार मत करो। यह टिप्पणी मतलब क्या है, देखिए लड़का बनने के लिए बोल रहा है, जेंडर रूढ़िवादिता आ गया, ठीक है। लड़के बनो, लड़कियों जैसी क्या कर रहा है, टिप्पणी ना करो, ठीक है, लड़कियों जैसा व्यवहार मत करो, ठीक है। जाति भेदभाव का क्या कर रहा है, परिचय कर रहा है। लड़के लड़कियों के साथ व्यवहार का एक अच्छा उदाहरण है, बिल्कुल गलत बात है बी पार्ट, ठीक है। सी क्या कर रहा है, लड़के लड़कियों में भेदभाव की रूढ़िवादिता धारणा प्रकट करता है, क्या कर रहा है, प्रकट कर रहा है ना, हाँ बिल्कुल। नाइन्थ का क्या आ जाएगा, सी पार्ट बिल्कुल सटीक है, ठीक है। भेदभाव का परिचायक तो नहीं है, लेकिन जो उतना सटीक नहीं, जाति का कोई परिचायक तो है नहीं। लड़की लड़कियों के बीच लड़के को क्या कर रहा है, लड़के बनो, लड़कियों के साथ कर, क्या कर रहा है, रूढ़िवादिता का व्यवहार प्रकट कर रहा है टीचर, ठीक है। लड़कियों पर लड़कों की जीव वैज्ञानिक महत्ता को उजागर कर रहा है, ये भी गलत बात है। तो हमारा सी पार्ट क्या हो जाएगा, सबसे सटीक हो जाएगा, ठीक है। देखिए कितने आसान आसान क्वेश्चन है, ठीक है। अब तक जितने भी आए हैं बहुत ही आसान और सबसे बेटर क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। ये सब क्वेश्चन पूछे जाने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट आकलन, आकलन टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे एक क्वेश्चन फिक्स आएगा।
बच्चों, बच्चों को लेवल, आकलन का मतलब बच्चों को लेवल करने, नाम देने और वर्गीकृत करने की अच्छी रणनीति है आकलन, बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। बच्चों में प्रतियोगात्मक भावना को सक्रिय रूप से बढ़ावा देना, हाँ है आकलन जो है, लेकिन उतना सटीक आंसर नहीं है, तो इस तरह से ये भी गलत हो गया। सीखने को सुनिश्चित करने के लिए तनाव और दबाव से उत्पन्न करना गलत बात है, तनाव और दबाव से कभी नहीं सिखाना चाहिए आकलन करना, सीखने में सुधार का एक क्या है तरीका है, ठीक है। आकलन हमेशा सतत और कंटिन्यूअस होना चाहिए, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। मतलब सतत क्या होना चाहिए, आकलन करना चाहिए, ठीक है। सीखने में सुधार का एक क्या सबसे अच्छा तरीका है आकलन, तो डी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा राइट, ठीक। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, बताइए आप लोग। क्वेश्चन नंबर इलेवन का रहा, बच्चे के समाजीकरण में परिवार भूमिका निभाता है, ठीक है। बच्चे के समाजीकरण में परिवार कम महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, बिल्कुल रोमांचकारी मानता, मुख्य भूमिका निभाता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा हमारा सी पार्ट क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सी पार्ट इलेवेंथ का एकदम कुछ नहीं, बच्चे के जो बच्चे का जो सामाजिक समाजीकरण होता है सबसे पहले कहाँ से होता है, उसके पास पड़ोस और उसके परिवार से ही तो होता है। बच्चे का समाजीकरण कहाँ से होता है, उसके पास पड़ोस और उसके पास पड़ोस से ही तो उसका समाजीकरण और घर से ही होता है ना। तो हमारा क्या हो जाएगा सी पार्ट राइट। चलिए नेक्स्ट बताएंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व क्या कर रहा है, देखिए ट्वेल्व कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जो आधारभूत सहायता का उदाहरण है, बताइए। अनुबोधन और संकेत देना तथा नाजुक स्थितियों में प्रश्न पूछना, अवबोधन मतलब क्या कह रहा है, कौन सा एक आधारभूत का आधारभूत सहायता का एक क्या है, शिक्षार्थियों को प्रेरित करने वाले भाषण देना, प्रश्न पूछने को बढ़ावा दिया दिए बिना जो है स्पष्टीकरण देना, मूर्त को अमूर्त द्वारा दोनों प्रकार के उपहार देना, ठीक है, मूर्त और अमूर्त दोनों प्रकार के क्या करना, उपहार देना। तो ये भी गलत हमारा, ये भी है और ये भी। इस तरह से अनुबोधन और संकेत देना तथा नाजुक स्थितियों पर प्रश्न पूछना हमारा सबसे सटीक आंसर है। आधारभूत क्या है, सहायता का क्या है, उदाहरण है, ठीक है। तो हमारा ये पार्ट क्या हो जाएगा, सबसे सटीक हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट बताएंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन समावेशन का सबसे अच्छा वर्णन करता है। यह एक विश्वास है कि बच्चों को अपनी योग्यताओं के, के अनुसार जो है अलग किया जाना चाहिए। तेरह का बताइए। यह, यह एक विश्वास है कि कुछ बच्चे कभी कुछ सीख ही नहीं सकते। यह एक दर्शन है कि सभी बच्चों को नियमित विद्यालय प्रणाली में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है, ठीक है, बिल्कुल राइट, क्योंकि जो हमें राइट टू एजुकेशन हमारा आया था दो हज़ार नौ में, वो कहता है कि सभी बच्चों को क्या है, शिक्षा देना क्या है, अनिवार्य। तो इस तरह से हमारा क्या आ जाएगा, सी पार्ट बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप लोग चौदह बताएंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि वंचित, जो वंचित वर्ग की जो पृष्ठभूमि के बच्चों को शिक्षा प्रदान कर, जो वंचित वर्ग हैं, पिछड़ा वर्ग है, जो शिक्षा के मायने को नहीं समझ पाते हैं और स्कूल नहीं जाते हैं, उनके लिए मतलब क्या कहा है, जो शिक्षा प्रदान करने के लिए शिक्षक को क्या चाहिए, उन्हें बहुत सा लिखित कार्य दें, बिल्कुल गलत बात है, लिखित कार्य देने से वो करेंगे। उनके बारे में अधिक जानकारी जुटाने का प्रयास करें और उन्हें कक्षा में होने में होने वाली चर्चा में शामिल करें, उन्हें कक्षा में अलग बिठाएं, ये तो बिल्कुल गलत बात है, ठीक है।
उन पर ध्यान ना दें क्योंकि वे दूसरे शिक्षार्थियों के साथ, ये भी गलत है। तो इस तरह से बचा कौन सा हमारा जो बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, सबसे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, चौदह हमारा बी पार्ट, ठीक। आप बताएंगे आप लोग पंद्रह को। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं क्या, कैसे सीखते हैं? अनुकरण करके, वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया करके, पुनर्बलन। तो वयस्कों और समवयस्कों के साथ क्या करके बताइए, तो क्या करके परस्पर क्रिया, अंतः क्रिया के द्वारा क्या करते हैं, वाइगोत्स्की साहब के समाज के साथ अंतः क्रिया करके बच्चा क्या करता है, सीखता है। तो डी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए डी के बाद सिक्सटीन का बताइए, कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किया था क्या? कोहलबर्ग द्वारा नैतिकता, नैतिकता के विकास के छह चरण को इन्होंने बताया था, तीन चरण बताए थे इनके जो है सबके पहले के दो, सबके दो दो चरण को बताया था, टोटल छः बताए थे, ठीक है। नैतिकता विकास के चरण को इन्होंने क्या किया था, बताया था, ठीक है, कोहलबर्ग द्वारा, ठीक। तो इस चीज़ को भी आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अधिगम निर्योग्यता वाले बच्चे हैं जो मतलब निर्योग्य हैं, वो कौन से बच्चे हैं? कुछ भी नहीं सीख सकते, जो कुछ नहीं सीखते हैं वो निर्योग्य, निर्योग्य बच्चे हैं, या अधिगम के कुछ पक्षों से क्या करते हैं, वो संघर्ष करते हैं, ऐसे बच्चों को हम क्या कहते हैं, निर्योग्यता वाले बच्चे कहते हैं। तो बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, सबसे सटीक हो जाएगा, और परिपक्वता और बुद्धिमानी वाला हमारा क्या होगा, गलत होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट्टीन बताइए, प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण की अवस्था कहा जाता है, कहाँ पे प्रतिद्वंदा प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण की अवस्था कहा जाता है? शैशव अवस्था को, बाल्यावस्था को, किशोरावस्था को, या जो है प्रौढ़ावस्था को, बताइए। तो कौन सी अवस्था हमारी जो है क्या कहलाती है, प्रतिद्वंदात्मक, प्रतिद्वंदात्मक अवस्था कहलाती है। तो यह हमारा जो कौन सी बाल्यावस्था हमारी क्या कहलाती है, प्रतिद्वंदात्मक अवस्था कहलाती है, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन बताइए। निचली कक्षा में जो है, निचली कक्षा में बच्चे विभिन्न प्रकार की खेल क्रियाओं में अपने खिलौने को दूसरे के साथ मिल बांट कर खेलते हैं, मिल बांट कर खेलते हैं। इससे बच्चों में क्या होता है, समाजीकरण की क्रिया प्रक्रिया का क्या होता है, विकास होता है। तो यह शारीरिक शिक्षा का एक आधारित कार्यक्रम है, या फिर जो विभिन्न, ये तो बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। विभिन्न प्रकार की शिक्षण पद्धति है, गलत बात है। एकता एवं सहयोगिता की क्या है, भावना, सहयोग की भावना। तो सी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आप बताइएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जो हमारे जिन पियाजे साहब थे जो है, उन्होंने उनके अनुसार कोई बच्चा किस अवस्था में अपने परिवेश की वस्तुओं को पहचानने और उनमें विभेद करने लगता है, ठीक है। तो इंद्रिय, इंद्रिय जनित गामक अवस्था में या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इन्होंने पूर्व संक्रियात्मक अवस्था या अमूर्त संक्रियात्मक, जो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है वो ग्यारह से प्लस वाली एज के जितने होते हैं वो आते हैं, ठीक है। अब मूर्त वाले में कितने आते हैं, तो सात से ग्यारह वाले आते हैं, ठीक है। सात से ग्यारह वर्ष की आयु के जितने भी बच्चे आते हैं वो मूर्त संक्रियात्मक। और पूर्व संक्रियात्मक में कितने, पूर्व संक्रियात्मक में कौन से आते हैं, तो पूर्व संक्रियात्मक में आते हैं कितने बताइए, तो दो से दो से सात वाले आते हैं, ठीक है, दो से सात वर्ष। और जीरो से दो वर्ष वाले जो होते हैं इंद्रिय जनित गामक अवस्था में आते हैं। तो ये बताइए जब बच्चा जो है अपने परिवेश में वस्तुओं को पहचानने कब लगता है, बताइए।
कब पहचानने लगता है, पहचानने एवं उसमें विभेद भी करने लगता है, तो किस अवस्था में बच्चा जो है ऐसी स्थिति करने लगता है? तो पूर्व संक्रियात्मक, जब बच्चा दो से सात वर्ष की अवस्था में हो जाता है तो वह जानने लगता है कि यह बिल्ली है या कुत्ता है, ठीक है, उसके चार पैर होते हैं, दोनों में क्या करने लगता है, विभेद करने लगता है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन बताइए ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन क्या कह रहा है कि निबंधात्मक प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए विद्यार्थियों को इस बात की छूट देनी चाहिए कि वे शब्दावली, उसकी लंबाई और संयोजन अपने तरीके से कर सकते हैं। ऐसे प्रश्नों का मुख्य उद्देश्य होता है, बताइए, ए पार्ट बच्चों में वस्तुनिष्ठ और विश्वसनीयता की जांच करना, या फिर जो बी पार्ट बच्चों की तथ्य, तथ्यों के संगठन की जांच करना, बच्चों का भाषा में लिखने की जांच करना, या फिर बच्चों के निर्वचनात्मक की जांच करना। तो कौन सा हो जाएगा? तो इसमें बच्चों की जो भाषा लिखने की जांच करना जो हमारा सबसे सटीक आंसर है, क्योंकि सब शब्दावली और उसकी लंबाई और संयोजन अपने तरीके से वो क्या कर सकता है, कर सकता है। ऐसे प्रश्नों का मुख्य उद्देश्य होता है कि बच्चे अपने भाषा में लिखने के जाँच करना होता है, ठीक है। आगे चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू क्या करा, वर्तमान में जो बाल केंद्रित शिक्षा पर जोर दिया जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा बाल केंद्रित शिक्षा का विशेषता नहीं है? बालक के सर्वांगीण विकास पर जोर दिया जाना, ये तो है बिल्कुल सही, लेकिन हमें निगेटिव पूछा तो निगेटिव का निगेटिव आंसर देना हमें। बालक के मनोविज्ञान को समझना बिल्कुल सही बात है। बालक जहाँ केवल देता है वहाँ हमेशा निगेटिव, तथ्यात्मक ज्ञान को अवगत कराने में पर जोर देना, ये हमारा क्या निगेटिव है, ये हमारा गलत है, गलत का आंसर हमें गलत ही देना, तो हमारा क्या हो जाएगा, सी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बालक के मनोविज्ञान को समझते हुए उसकी समस्या को दूर करना ये भी सही है, लेकिन हमसे क्या पूछा है, हमें निगेटिव पूछा था, निगेटिव का आंसर निगेटिव हमें देना, तो सी पार्ट हमारा क्या जाएगा, राइट आ जाएगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट। जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा क्या करिएगा, सपोर्ट करने की कोशिश किया करिए, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला बताइए, एक बालक जिसकी आयु जो है पंद्रह वर्ष है, यदि उसकी मानसिक आयु अट्ठारह वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि कितनी हो जाएगी? तो मानसिक आयु, ठीक है, मानसिक आयु क्या होता है, मानसिक आयु ए का मतलब एज, एम ए बराबर क्या होता है, वास्तविक आयु, मानसिक आयु बटे में वास्तविक आयु, रियल आयु, ठीक है, रियल एज, ठीक है, इंटू हंड्रेड बराबर क्या होता है, बुद्धि लब्धि होता है, ठीक है। तो मानसिक आयु कितना दिया, अट्ठारह दिया है, और ए कितना दिया है, पंद्रह दिया, इंटू हंड्रेड कर दीजिए और आंसर देखिए कितना आएगा, जो कैलकुलेट करिए। तो इसको पहले आप पाँच से काटिए तो पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, पाँच दूना दस, बीस आ गया। इसको छः से काट दीजिए कितना आ जाएगा, तीन छक अट्ठारह, छः आ गया, तो ये कितना आ जाएगा, एक सौ बीस। एक सौ बीस कहाँ दिया, सी पार्ट। तो हमारा क्या आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री का हमारा क्या आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री का हमारा जो है सी पार्ट बिल्कुल राइट आ जाएगा, ठीक है। इस फार्मूले का आप लोग नोट कर लीजिएगा, जो मानसिक आयु बटे में रियल वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड होता है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू बताइए, ट्वेंटी फोर, ठीक है। निम्नलिखित में से किस कथन में बुद्धि एवं बुद्धि परीक्षण के महत्व का पता चलता है? व्यावसायिक मार्गदर्शन बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। तो बी पार्ट क्या है, बुद्धि परीक्षण के प्रत्येक छात्र की सही उन्नति के मार्ग को प्रशस्त किया जाना चाहिए, गलत बात है, ठीक है। अनुबंधन के माध्यम से घटकों का चयन करना होता है तो बुद्धि भी एक आधार होता है ताकि कम से कम त्रुटि हो, ये भी गलत है, ठीक है। उपयुक्त जो हमारा सभी कथनों को परीक्षण का महत्व का पता चलता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा क्या आ जाएगा, डी पार्ट क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, डी पार्ट हमारा सबसे सटीक आंसर होगा, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 बताइए। 25 क्या कर रहा है कि जो आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए एक शिक्षक को निम्न में से किसके प्रति सचेत रहना चाहिए। अलग अलग छात्रों की तुलना करने, तुलना वाला वर्ड जहाँ भी आएगा कहीं तुलना की जाएगी तो हमारा हमेशा क्या आता है, निगेटिव वर्ड, तो पहला वैसे ही गलत हो गया, ठीक है। छात्रों को बुद्धिमान या औसत छात्र की उपाधि देना, किसी को औसत या उपाधि देना एक टीचर के हाथ में नहीं होता या आकलन ऐसे नहीं किया जाता, ठीक है, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। शैक्षिक और सह सहशैक्षिक क्षेत्रों में छात्रों के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विविध तरीकों का प्रयोग करना या फिर जो फीडबैक देने के लिए तकनीकी भाषाओं का प्रयोग करना, बताइए कौन सा हमारा राइट आंसर होगा 25 का। तो 25 का हमारा सबसे सटीक आंसर जो है सी पार्ट होगा, इसमें तकनीक का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। आगे बताइए क्वेश्चन नंबर आप लोग 26 बताइए। निम्नलिखित, निम्नलिखित सीखने के सिद्धांत में जो है प्रतिपादन थॉर्नडाइक द्वारा नहीं प्रतिपादित किया गया था। तो प्रभाव का जो सिद्ध, इन्होंने तीन सिद्धांत बनाए थे, एक तत्परता का सिद्धांत, एक अभ्यास का सिद्धांत और एक प्रभाव का सिद्धांत बताया था थॉर्नडाइक साहब ने, ठीक है। एक, एक मनोवैज्ञानिक थे, इन्होंने सीखने का पुनर्बलन प्रबलन सिद्धांत नहीं दिया था। तो हमारा डी पार्ट क्या आ जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए 27 बताइए, निम्नलिखित में कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। स्त्री, स्त्रियों का जो हस्तलेख पुरुषों की अपेक्षा अच्छा होता है, यहाँ तुलना की जा रही है ना कि स्त्री से और पुरुष से, तो हमारा वैसे ही जहाँ तुलना की जाएगी वैसे ही गलत हो जाएगा, ठीक है, तुलना नहीं करना, ठीक है। पुरुष सुझावों के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं, क्या हो जाएगा 27 का, तो 27 क्या पूछा, सत्य कथन, स्त्रियों का हस्तलेख पुरुषों की अपेक्षा अच्छा होता है, कथन में कौन सा सत्य है, ठीक है। तो क्या होगा, ए पार्ट होगा या पुरुष सुझाव के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं, तो स्त्रियों में गणित तथा तर्क की योग्यता पुरुषों की अपेक्षा अधिक होती है, पुरुषों की जो गामक, गामक योग्यता स्त्रियों की अपेक्षा कम होती है। तो बताइए कौन सा पुरुष सुझावों के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं, कौन सा राइट आंसर होगा, ठीक। इसको आप लोग इसको इसका आंसर जो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, इसका आंसर, ठीक, 27 का क्या सही होगा, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्वेश्चन नंबर 28, 28 क्या कर रहा है, 28 कह रहा है कि आकलन की प्रक्रिया के दौरान शिक्षकों को काफ़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है। इस, इस दौरान शिक्षकों को निम्नलिखित में से कौन सा कार्य का कार्य करना चाहिए। शिक्षार्थियों के फीडबैक उपलब्ध कराना ताकि वे बेहतर ढंग से कार्य कर सकें, तो क्या हो जाएगा, ए पार्ट ही हमारा क्या आ जाएगा, फीडबैक लेना मोस्ट इंपॉर्टेंट है आकलन की एक प्रक्रिया के दौरान। शिक्षार्थियों के बीच तुलना करना बिल्कुल नकारात्मक बयान बिल्कुल गलत, मंद कमजोर बुद्धि के बीच वर्गीकृत कभी नहीं करना, ठीक है। तो हमारे वैसे ही नेगेटिव पॉजिटिव टैग से ही आप इसको कर सकते हैं, ठीक है, वर्ड से। चलिए आज के दोनों लास्ट क्वेश्चन है, आप दोनों के बारे में बताइए। व्यक्तिगत भिन्नताओं को समझने के लिए अगर एक व्यक्ति में दूसरे व्यक्ति के कैसे भिन्न है, इसको कौन बताया था? प्रयत्न सबसे पहले किसने किया था? जेम्स ड्रेवर ने, टायलर ने, गाल्टन ने या स्किनर ने? तो सबसे पहले इस चीज़ को कौन बनाया था? गाल गाल्टन जी ने बताया था। कौन? गाल्टन जी ने बताया था। याद रखिएगा, जो भिन्नताएं को समझने का प्रयत्न किसने किया था? गाल्टन साहब ने, ठीक। आज का ये लास्ट क्वेश्चन बता दीजिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी, शिक्षार्थियों की उपलब्धि के मूल्यांकन के लिए सबसे बेहतर तरीका क्या हो सकता है? प्राप्तांकों के आधार पर श्रेणी प्रदान करना बिल्कुल गलत है, ग्रेडिंग पद्धति का प्रयोग करना गलत है, तुलनात्मक का प्रयोग करना सबसे बेहतर तरीका कौन सा हो सकता है बताइए। तो इसका क्या आ जाएगा, बी पार्ट हमारा ग्रेडिंग सिस्टम हमारा सही है, ठीक है। ग्रेडिंग सिस्टम के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। बाकी तुलनात्मक और उपर्युक्त में से सभी, तो बी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जितना हो सके उतना सपोर्ट करिएगा। जय हिंद, जय भारत।